उपेंद्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। उपेंद्र, दो बड़ी बातें हैं। एक तो एक इलाहाबाद हाईकोर्ट से मुस्लिम पक्ष को झटका लगा, पूजा पर रोक नहीं लगाई गई, और दूसरी बात यह कि अच्छी तस्वीर सामने आई बनारस से कि शांतिपूर्ण तरीके से jume ki namaz संपन्न हुई।
बिल्कुल, देखिए सबसे पहली जो हाईकोर्ट से पूजा पे अभी फिलहाल रोक नहीं है और 6 फरवरी को अभी सुनवाई है, ऐसा News18 ने अपने दर्शकों को पहले ही बता दिया था। क्योंकि जिस तरीके से मंदिर पक्ष की तैयारी थी, कैविएट पहले से ही तैयार कर ली गई थी, तो ऐसे में लाजमी था कि सुनवाई जरूर होगी, लेकिन फिलहाल अभी किसी तरीके से स्टे या रोक जैसी कोई भी आदेश अदालत की ओर से नहीं दिख रहा था आते हुए, वैसा ही हुआ। अब सुनवाई आज हो गई है और छः फरवरी को अगली सुनवाई होगी। दूसरी ओर नमाज अब खत्म हो गई है, मैं आपको तस्वीरें दिखाऊं, नमाज खत्म हो गई है। नमाज खत्म होने के बाद जो नमाजी है वो वापस लौट रहा है। आमतौर पर नमाजी सौ से डेढ़ सौ होते हैं, लेकिन आज दो हज़ार के करीब नमाजी यहाँ पर पहुंचे थे। ये नज़ारा इससे पहले तब देखने को मिला था जब कोर्ट कमिश्नर का, का कार्रवाई का आदेश हुआ था, कोर्ट कमिश्नर सर्वे का आदेश हुआ था ज्ञानवापी में, और उस वक्त जुमे पर इतने ही लोग, करीबन सत्रह सौ लोग पहुंचे थे, लेकिन आज वो रिकॉर्ड भी टूट गया और आज करीब दो हज़ार नमाजी यहां पर पहुंचे। बाजार बंद रखी गई और जो इस इलाके के नमाजी पहुंचते थे, लेकिन इस आज बनारस के अलग अलग इलाकों से यहाँ पर नमाजी पहुंचे हैं। आमतौर पर नमाज अदा करते वक्त जो नमाजी होते हैं वो अपने पास की मस्जिद पर जाते हैं, लेकिन आज ऐसा लगा कि जैसे पूरे बनारस से नमाजी यहीं पर आए। बाजार क्यों बंद की गई, बाजार बंद करने के पीछे क्या मकसद था और बाजार बंद करने के पीछे बंद करने के बाद यहाँ पर बड़ी संख्या में नमाजी पहुंचे, तो ये तमाम सारे इनपुट पुलिस प्रशासन के पास पहले से ही थे, इसीलिए देर रात तक मीटिंग होती रही और उसी के हिसाब से तैयारी की गई। बनारस के सभी थानों की फोर्स को आज यहीं पर तैनात किया गया, कई एडिशनल एसपी लगाए गए, एएसपी लगाए गए और कोशिश की गई कि नमाज शांतिपूर्ण तरीके से हो जाए। नमाज शांतिपूर्ण तरीके से हो गई, बाजार बंद अभी भी है और अब जो नमाजी है वो वापस लौट रहे हैं, लेकिन नमाज के वक्त भी दर्शन नहीं बंद किए गए, दर्शन बराबर होते रहे। नमाजियों को इस रास्ते से गेट नंबर चार से अंदर ले जाया गया बड़ी सुरक्षा व्यवस्था में, अब वहीं से लाने की भी पुलिस प्रशासन की कोशिश है। तो अब कुछ मिनटों का पुलिस प्रशासन के लिए चुनौती बाकी रह गई है, क्योंकि अभी नमाजी पूरी तरीके से निकले नहीं है। अभी वो जो अब्दुल बातिन है, जो सैयद है, मुफ्ती हैं, वो भी अभी नहीं निकले हैं, तो उनके निकलने पर देखा जाएगा कि वो क्या बोलते हैं, इस पर सबकी नज़र रहेगी, बातचीत करते हैं, क्योंकि अब मस्जिद पक्ष कुछ बोल नहीं रहा है।
हम्म
हमारी जो मुस्लिम वर्ग से बात हो रही है तो उन, उन्होंने आपने सुना ही होगा, उनको न कोर्ट पर भरोसा है न प्रशासन पर भरोसा है, और कुछ लोगों ने तो यह कहा कि इसीलिए उन्होंने बंद रखा। हालांकि मुस्लिम धर्म गुरुओं की ओर से जो अपील की गई उसमें शांति।
बिल्कुल उपेंद्र, आज जिस तरह से आज बंद भी किया गया था, जो मुस्लिम बाहुल इलाके हैं वहां पर दुकानें बंद रखी गई थी और बहुत ज्यादा भीड़ आज jume ki namaz के दिन नमाजियों की देखने को मिली। हालांकि एक वक्त ऐसा भी आ गया था जब नमाजियों को वापस लौटाया जा रहा था। हो सकता है कि दुकानें बंद होने की वजह से अलग अलग जगहों से यहां पर पहुंचे, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था अभी भी चाक चौबंद है। लेकिन दूसरी तरफ हाईकोर्ट का जो आज फैसला आया है कि छह तारीख को एक बार छह तारीख तक पूजा वहां पर होती रहेगी, इसको लेकर लोगों में क्या प्रतिक्रिया है?
बिल्कुल, देखिए 6 तारीख तक वहां तक पूजा होती रहेगी और 6 तारीख के महत्व को ही मैं बता देता हूं। 6 फरवरी का क्या महत्व है अब ज्ञानवापी केस में। 6 फरवरी को हाईकोर्ट में सुनवाई होगी। यहाँ पर पूजा का जो आदेश हुआ है उसके खिलाफ जो गया है मस्जिद पर, उसकी एप्लीकेशन पर, और 6 फरवरी को ही वाराणसी की जिला जज की अदा, अदालत में भी सुनवाई होगी। इस जो सर्वे रिपोर्ट आई थी, एसआई सर्वे रिपोर्ट, उस पर आपत्ति दाखिल करने के लिए भी 6 फरवरी की तारीख लगाई गई है। माना जा रहा है कि 6 फरवरी को आपत्ति इस बार मस्जिद पक्ष की ओर से, मंदिर पक्ष से हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि जो है आपत्ति दाखिल हमारी तरफ से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन मस्जिद पक्ष की ओर से जब मालूम चला है तो मस्जिद पक्ष अभी ये बात कह रहा है कि उनकी ओर से अभी आपत्ति के लिए और समय मांगा जाएगा। तो अभी 6 फरवरी की डेट का काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखना होगा कि क्या आपत्ति दाखिल करते हैं या और समय मस्जिद पक्ष मांगता है। अब पूजा पर रोक नहीं लगाई गई, इस पर लोग क्या सोचते हैं ये भी हम बात कर लेते हैं। कुछ लोग आ रहे हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
अविनाश।
अविनाश जी, हाईकोर्ट ने पूजा पर रोक नहीं लगाई, उसने कहा पूजा पर रोक नहीं, अभी 6 फरवरी को अगली सुनवाई होगी। क्या मानते हैं?
बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए।
बहुत अच्छी बात है,
पूजा हो रही थी, होनी चाहिए।
पूजा होनी चाहिए, तो लोग कह रहे हैं कि हाईकोर्ट से
होनी चाहिए जरूर।
ठीक है,
अभी फिलहाल पूजा पर रोक नहीं लगाई हाईकोर्ट ने।
ठीक है उपेंद्र, अभी की स्थिति पर लोगों का रिएक्शन आ रहा है। बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और।